दोस्तों आज मैं आपको बहुत इफेक्टिव घरेल उपाई के बारे में बताने वाली हूँ सिर्फ तीन चीजों का इस्तमाल करना है जो कि खून को पतला करनी के साथ साथ नसों की ब्लॉकेस को भी खोल देंगी ये बुरे कॉलेस्टरॉल को भी बाडी से बाहर कर देंगी साथी साथ आपकी बाडी को भी प्यॉरिफाई कर देंगी यानि कि साफ कर देंगी शरीर के अलग-अलग हिस्सों में यानि कि पैरों में, कंदों में, पिंडलीों में होने वाले दर्द को भी दूर करने में ये छोटी सी चीज़े बहुत कारगर हैं अगर आपको भी इस तरह की कोई तकलीफ है, तो आप इन उपायों को एक वीक के लिए जरूर इस्तमाल कीजिए, ये बुरे कॉलेस्टॉल को बाहर कर देगी दिल के रोग, नसों में दर्द, एठन, वात रोग, ब्लॉकिस, वे नसों में होने वाली कमजोरी में आपको बहुत फाइदा मिलेगा सबसे पहली चीज़ जो हम यहां इस्तमाल करने हैं, वो है लसन, लसन में ऐलसन नमक अशदी पाई जाती है इस LSA में एंटी आक्सिदेंट, एंटी फंगल, एंटी बेक्टीरियल गुन होते हैं लसन दोस्तों हमारे खुन को पतला करता है, जिनके भी शरीर का खुन गाड़ा हो चुका है, ब्लॉड सर्कूलेशन प्रॉपर नहीं होता, ब्लॉकिस की समस्या हो गई है तो उनको लसन जरूर खाना चाहिए, यह बॉडी से टॉक्सिंस को दूर करता है, कॉलेस्टॉल और हार्ट स्टॉक के खत्रे से हमें बचा करता है तो यहाँ पर हमको चाहिए सर्फ एक कले लसन की, दूसरी चीज जो हम यहाँ इस्तवाल कर रहे हैं, वो है दोस्तो हल्दी, यानि की टर्मनी, दोस्तो हल्दी के अंदर कर्क्यूमिन होता है इसके इलावा दोस्तो हल्दी एंटी बेक्टीरियल होती है, एंटी डाइबिटिक होती है, एंटी इंफ्लमेटरी होती है अस्ताग हिर्द्य में हल्दी के अश्यतिय कुन बताये गए हैं, पर साथ में बताया गया है कि इसे कच्चे रूप में खाना ही लाबका रख है समस्या है, या सूजन हो गई है, तो हल्दी का इस्तमाल करना चाहिए, साथी हल्दी खाने से खून साफ होता है, ब्लॉकेस की समस्या दूर होती है, और इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है, ये हमने सिरफ तीन चुटकी हल्दी का इस्तमाल करना है अगली चीज जो हम ले रहे हैं वो है अध्रक अध्रक शरीर के लिए बहुत ही फायदेमद होती है दोस्तों अध्रक के गुनों की बात करें तो ये खून को पतला करता है वात्वे सुजिन को दूर करता है बलगम, खांसी, कफ से भी अध्रक मिजाद दिलाता है अध्रक शदिया इस्तमाल करने हो ये तीनों की तीनों ही बहुत पावरफुल है दोस्तों आपने इन चीजों को कच्चे रूप में खाना है कहा जाता है कि अगर लसुन वे अध्रक को कच्चे रूप में खाया जाए तो ये हमारे शरीर के लिए गुनों का बंडार है पुराने जम और इसे हम एक चबाकर भी अंदर नहीं निगलना पड़े आपने क्या करना है एक गिलास गरम गरम पानी लेना है उसके अदर एक कली लसुन की पूरी तरह से कुटी हुई किसी भी चीज़े से कोट लीजिए और इस पानी के अदर डाल देनी है आदा इंच अध्रक का टु और इसके अंदर तीन चुट की हल्दी मिक्स कर देनी है दोस्तों ये वो पानी तैयार हो गया अगर आपने इसका इस्तमाल एक हफते के लिए कर लिया तो ये अगर आपका खून गाड़ा है खून गाड़े होने की समस्या के कारण कभी-कभी क्या होता है एक दम से हम नीच नीचे से खड़े होते हैं या फिर नीचे बैट गए खड़े होते हैं तो चक्कर आने लगते हैं तो पता लगता है कि खून जो है काड़ा हो रहा है इसके कारण हमारी बॉडी के अंदर oxygen की सप्लाई और खून की सप्लाई अच्छे से नहीं हो रही दोस्तों ये समस्या को दूर कर देगा बुरे कॉलेस्टरोल को कंट्रोल करेगा और बुरे कॉलेस्टरोल को बॉडी से बाहर कर देगा बीपी को नॉर्मल रखेगा दसों की ब्लॉकेस की समस्या को दूर कर देगा अगर आप दसों की ब्लॉकेस को खोलना चाहते तो आपको इसका इस्तमाल जरू दोस्तो अगर आपको इच्छी लगी है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलिये और मिलती है नेक्स्ट वीडियो में आपके कोई भी सवाल हो तो आप जरूर पूछिए आपकी हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए रिपाए